आज हम बात करेंगे hardik pandya की बदतमीजी की, जिसकी कोई हद नहीं रही। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शोभन भंडारी और आप देख रहे हो पहाड़ी क्रिकेटर यूट्यूब चैनल। पिछले कुछ महीनों से जो hardik pandya कर रहे हैं, इनफैक्ट जो पिछले साल से कर रहे हैं, उसने तो हद ही कर दी। भाई सच कहूँ तो किसी को ट्रोल करने का दिल नहीं करता, लेकिन जिस नेचर, जिस बिहेवियर का ये आदमी है, इन्हें मानो खुद ही शौक है उल्टी सीधी हरकतें करने का, उल्टी सीधी हरकतें करने का, अपनी बेइज्जती करवाने का, दूसरों को परेशान करने का, सीनियर्स को एटीट्यूड दिखाने का, जूनियर को दबाने का। संडे को इन्होंने जो गुजरात टाइटन और मुंबई इंडियंस के मैच में किया ना, उसने सारी हदें पार कर दी। भाई साहब, आप इंटरनेशनल क्रिकेटर हैं, वो भी आठ साल लंबे करियर वाले, कोई नए खिलाड़ी नहीं, कोई गली क्रिकेटर नहीं है, फिर भी ऐसी छोटी हरकतें। एक टाइम पर मुझे भी लगता था कि इस आदमी को ज़रूरत से ज़्यादा हीट मिल रही है। अब मुझे ये समझ में आने लगा है कि इसके जिम्मेवार ये खुद हैं। कई लोगों को ये अब भी सही लगते हैं। अब ऐसे लोग या तो इनके अंधभक्त हो सकते हैं, या तो रोहित और विराट के हेटर हो सकते हैं, या फिर पता नहीं क्या हो सकते हैं। अब ये सब बंद होना चाहिए हार्दिक भाई, अब तो सुधर जाओ। हमें ये कहने पर मजबूर कर दिया इस बंदे ने। संडे को जो ये रोहित के साथ सलूक कर रहे थे वो वीडियो वायरल हुई, आपने भी देखी होगी। दुनिया से कुछ नहीं छिपा। आज हम उसी वीडियो पर वीडियो नहीं बना रहे हैं, सारे वहम ख़त्म करने आए हैं, तो ये वीडियो गौर से देखिए। टाइमलाइन हार्दिक की गुस्ताखियों का करण विद कॉफ़ी के कंट्रोवर्सी के बाद जब ये बंदा लौट करके आया था तो काफ़ी सुधार आया था इनके बिहेवियर में। एक छपरी जेंटलमैन बनता हुआ नज़र आ रहा था, लेकिन ipl जीतने के बाद इनकी हरकतों ने फिर साबित कर दिया जो छपरी है वो छपरी ही रहेगा। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? कह रहे हैं मैदान पर खेलते हुए गालियां सभी देते हैं, चाहे वो फॉरेन प्लेयर हो या इंडियन। हम यहाँ पर किसी को डिफेंड नहीं करने आए हैं, ना ही किसी की गाली को ठीक, ना ही किसी की गाली को सही बताने आए हैं। गाली विराट भी किसी ज़माने में देते थे, फ्रस्ट्रेशन में या किसी अंपायर के गलत डिसीजन में या किसी खिलाड़ी के साथ तू तू मैं मैं में इनके मुंह से निकल जाया करती थी। rohit sharma ने भी हाल ही के सीरीज में हुए मैच में गार्डन में घूमने वाला स्टेटमेंट दिया था, जो उस टाइम माइक में कैद हो गया था। भाई वो कप्तान है, टीम के सबसे सीनियर प्लेयर, एक बड़े भाई की तरह अपने जूनियर्स को टाइट कर रहा था, वार्न कर रहा था, क्योंकि फालतू में ढीले पड़ रहे थे। धोनी, सचिन, नेहरा, राहुल द्रविड़, जहीर खान, जो कि कितने खिलाड़ी हैं, अशब्द कहते हुए कई बार पाए गए, लेकिन इनमें से मैंने कभी किसी को अपने सीनियर को गाली देते हुए नहीं देखा है। मगर हार्दिक ने एक नहीं दो बार ये चीज़ की। दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड के खिलाफ T twenty match चल रहा था, जहां ये बॉलिंग कर रहे थे। बात कोई फील्ड प्लेसमेंट की थी, जहां ये रोहित को साफ कहते हुए नजर आए कि मेरे टाइम मेरी तरफ देखो, आगे हमने बीप लगा दिया है। अब आप समझ गए होंगे कि वो क्या बोल रहे होंगे। अपने कप्तान को, वो भी एक सीनियर प्लेयर को बोलना ये शोभा नहीं देता है। इसके अलावा दो हज़ार तेईस में श्रीलंका के खिलाफ ओ डी आई में जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया, पानी मांगा था लास्ट ओवर उधर पर हमने बीच में जो उन्होंने बोला था डॉट डॉट लगा दिया, मरा रहे थे उधर। और ड्रिंक्स लेकर बाउंड्री पर कौन खड़ा था? सूर्या दादा। वो इतना सीधा साधा इंसान है, उन्हें ऐसे ही कुछ कहने का दिल नहीं करता। चलिए मैं आपसे पूछता हूँ, ये कहाँ तक उचित था? सीनियर्स के आगे ये बर्ताव शोभा नहीं देता है। भाई आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब M S Dhoni international cricket में कैप्टन बने थे, उनके सीनियर थे सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, सौरव गांगुली, हरभजन सिंह, युवराज सिंह और गंभीर जैसे लेजेंड खिलाड़ी। इन सबके होने के बावजूद भी माही ने किसी को नीचा नहीं दिखाया। हालांकि मीडिया ने कई बार कई कंट्रोवर्सी चलाई हो, कभी इन खिलाड़ियों ने कभी इस वजह से कोई शिकायत दर्ज नहीं की। जब ipl में कप्तान रोहित बने तो उनके सर पर भी सचिन और पोंटिंग जैसे cricket के महान खिलाड़ी बैठे थे। इसके बाद जब उन्होंने ट्रॉफी जीती तो इन दोनों दिग्गजों को हैंडओवर किया। जब भी कुछ जीता तो खुद तारीफें नहीं बटोरी। वहीं दूसरे एंड पर हैं हार्दिक। विराट कोहली, rohit sharma जैसे खिलाड़ियों के होते हुए भी एटीट्यूड दिखाते हैं। एक बार नहीं, दो बार, बार बार ऐसा करते हुए नजर आए हैं, जो कि अच्छा नहीं लगता है। जब इनकी कप्तानी में खेले तब भी और जब नहीं खेले तब भी। भाई कप्तान वो होता है जो सीनियर्स का इज्जत करे और जूनियर्स को प्रोत्साहित करे, मगर जूनियर्स के साथ भी बड़े भाई जैसा रिलेशन नहीं था। पिछले साल इन्होंने तिलक को जो उनपचास पर छोड़कर सिक्स मारकर जो जिताया, वो इनके क्रिटिसिज्म का एक मेन रीजन रहा। चलिए माना कि हमारे यहाँ इंडिविजुअल ग्लोरी से ज़्यादा प्यार है, लेकिन एक बीस साल का लड़का जो पहली बार india खेल रहा हो, उसकी थोड़ी तो बैकिंग करनी चाहिए थी ना। पहले कहा कुछ और फिर किया कुछ और। इसके अलावा जब मुश्किल हालात होती है तो ये दूसरों को पहले बैटिंग करने भेजते हैं, जैसे कि परसों के मैच में इन्होंने राशिद से डरकर टिम डेविड को भेज दिया जब पच्चीस गेंद में चालीस रन बनाने थे, और खुद आसान सिचुएशन में आने का फैसला किया। भाई जनता पागल नहीं है, सब समझती है। चलिए अच्छा है गुजरात ने आपको कैप्टन बनाया था। नंबर तीन पर खेलने आकर टेस्ट इनिंग खेलते थे एक सौ पच्चीस तीस के स्ट्राइक रेट से। इसका इनका इंटरनेशनल cricket में कोई नंबर और कोई रोल से मतलब ही नहीं है। अपनी गेम खराब की और कप्तानी के नाजायज़ फ़ायदे उठाए। जब दिल किया तब बॉलिंग की, ना कि दूसरे प्लेयर को उसके कैलिबर के हिसाब से यूज किया। गुजरात में विजय शंकर कंपटीटर थे, कभी बॉलिंग नहीं दी। टीम india में कभी अक्षर को सटल नहीं होने दिया। पावर प्ले में ही तीन ओवर करवा दिए तो कभी बारह ओवर तक बॉलिंग ही नहीं दी। कभी फालतू का एग्रेशन दिखा दिया तो कभी रोहित के साथ बदसलूकी की, जो कि संडे के मैच में साफ नजर आया। पहले उन्हें बाउंड्री पर भगाना, फिर एक एक बॉल के बाद उन्हें लेफ्ट राइट करना। फील्ड प्लेसमेंट के नाम पर पांच ipl ट्रॉफी जीतने वाले टीम india के सबसे सीनियर और प्लेयर और कप्तान को परेशान कर रहे थे। भाई ये कप्तानी के ऐसे नाजायज़ फ़ायदे शोभा नहीं देते हैं। बात सिर्फ बैटिंग बॉलिंग की नहीं है, कप्तानी की भी नहीं है, बात है एज ए पर्सन की। जब आप एक अच्छे इंसान है ही नहीं तो कप्तान कैसे अच्छे बनेंगे। हो सकता है आप प्लेयर टैलेंटेड हो मगर गालियाँ ही खाएंगे, जो कि इन्हें पड़ती है। ये पिछले साल से ही ये कार्यक्रम चालू था। जो इन्होंने पिछले साल स्टेटमेंट दिया अच्छी टीम बनाने के लिए, या तो हम मुंबई की जैसी स्टार खिलाड़ियों वाली टीम बनाते हैं या तो चेन्नई की तरह हम यंग प्लेयरों की टीम बनाते हैं, जिस पर उन्होंने रोहित के साथ कंट्रोवर्सी साफ कर दी थी। सच क्या है ये आप सभी लोगों को मालूम है। दो तीन स्टार तो सभी टीम में है, लेकिन ये एम आई की महान स्काउट टीम है जो कि इन्हें तराश कर नामी क्रिकेटर बनाता है। पांड्या ब्रदर्स भी एम आई की देन है। पहले ये कह कर के उन्होंने अपने एक्स टीम को बदनाम किया, चार पैसा और कप्तानी लेकर के इंटरनेशनल टीम से रोहित का पत्ता साफ करने के लिए एम आई की टीम में वापस आ गए। फिर ये कहना कि मैं पचास और सौ में बिलीव नहीं करता हूँ, यानी फिर सचिन ने सौ बार और विराट ने अस्सी बार सौ पूरा करके अपना टाइम पास किया। उसके अलावा वेस्ट इंडीज़ सीरीज में मैं तो कछुआ हूँ, मेरी प्रोग्रेस नहीं हो रही है। हर बार टेस्ट cricket में आने को लेकर के पूछे जाने पर बात टाल देना, ऐसे स्टेटमेंट इन्होंने बहुत बार दी है। इसके बाद अपने ही लोग इनके दुश्मन बन चुके हैं। भाई जब खुद से आठ साल में एक शतक लगा हो तो वेस्ट टाइम तो लगेगा ही। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, यार प्लेयर तो अच्छा है ये बंदा, मगर इंसान बुरा है। अब करतूतें भी ऐसी है, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जवाब नहीं दिया जाता, बचने के लिए रोहित के गले पड़ना, इन सब ने इन्हें विलेन बना दिया है। भाई साहब रोहित की कप्तानी में खेल करके क्या चला जाता, अपनी ही लंका लगा दी, ऊपर से एटीट्यूड दिखा कर के फंस गए, वो अलग माजरा। अब ये मत भूलिए कि वर्ल्ड कप में आपके कप्तान वही रहेंगे। भाई साहब थोड़ी लिमिट में, अब ये हमारी रिक्वेस्ट है कि थोड़ी सुधर जाइए। अब देखा जाए तो क्राउड को भी इन्हें इस तरह ट्रोल नहीं करना चाहिए था। मैदान में आते ही हार्दिक हार्दिक चिल्लाना, के मुंह पर इन्हें छपरी बोलना, ये थोड़ा बदतमीजी थी और ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन इसका जिम्मेवार कोई और नहीं, ये खुद ही हैं। कप्तानी तो आप ले सकते हैं, अपनी पुरानी टीम को धोखा दे सकते हैं, लॉयल्टी की ऐसी तैसी कर सकते हैं, लेकिन इज्जत कमानी पड़ती है, वो ऐसी हरकतें करने से नहीं मिलती है। जितना ध्यान एटीट्यूड पर है उतनी अपनी फिटनेस और अपनी गेम प्लेइंग पर हो तो अच्छा होगा आपके लिए। बाकी आप लोगों का इस पर क्या कहना है नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भेजें। चलो तब तक के लिए ओके बाय फ्रेंड्स, फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ में।